कैसे आप लोग? आज हम लोग यूपी पीसीएस द्वारा जारी विज्ञप्ति जो Block Education Officer खंड शिक्षा अधिकारी BEO की भर्ती परीक्षा उसके syllabus के बारे में बात करते हैं, क्योंकि सबसे बड़ी समस्या syllabus को लेकर है कि क्या पढ़ें, कहाँ से पढ़ें, किस किताब से पढ़ें, कौन सा पेपर बेहतर है। आइए आज हम इन सभी की पूरी विस्तृत व्याख्या करते हैं, क्या पढ़ना है, कहाँ से पढ़ना है, कितना पढ़ना है। उससे बड़ी बात यह है कि इस बार का परीक्षा पैटर्न जो है ये तेरह वर्षों के बाद आयोजित हो रहा है और इस समय उत्तर प्रदेश लोक सेवा आयोग ने नए नए प्रकार के पैटर्न, जिस प्रकार अगर उत्तर प्रदेश पीसीएस 2019 को देखा जाए जो दिसंबर माह में आयोजित हुआ, तो एक बड़ा सा अंतर देखने को मिलता है कि अगर परीक्षा का पैटर्न यही रहा तो कहीं ना कहीं अन्य भर्ती परीक्षाओं में थोड़ी सी आपके लिए समस्या कर सकता है, क्योंकि जो तैयारी होगी वो आपकी स्टैंडर्ड लेवल की होनी चाहिए। अगर तैयारी स्टैंडर्ड लेवल की नहीं है तो फिर आपको दिक्कतों का सामना करना पड़ सकता है। तो ये विज्ञापन तो आपने देख लिया होगा, फॉर्म भी आपने आवेदन कर भी लिया होगा, तो उसी के बारे में आज हम आपके सामने एक वीडियो लेकर आए हैं जहाँ पे हम इसके बारे में पूरी विस्तृत व्याख्या करेंगे। syllabus में क्या पढ़ना है, कहाँ से पढ़ना है, क्या क्या चीज़ें आपके लिए महत्वपूर्ण है, कौन सी पाठ्यपुस्तक आपके लिए सबसे ज़्यादा ज़रूरी है, क्योंकि जितना सुनने में बेहतर लगता है कि BEO BEO उतना आसान भी नहीं है, क्योंकि इसमें बारह लाख से ज़्यादा आवेदन होंगे और पद संख्या जैसा कि आपको ही पता होगा तीन सौ नौ है। तो यहाँ पे जो शैक्षिक योग्यता की बात करें काफ़ी विवादित चल रहा है, तो मैं इस पर एक बात पहले स्पष्ट कर देना चाहूँगा कि जिसमें बीटीसी जो है वो एलिजिबल नहीं है, वो आवेदन कर सकते हैं लेकिन वो अंतिम रूप से पात्र नहीं होंगे इस पद के लिए। इसलिए अगर जो बीटीसी धारक हैं वो इस बात को भली भांति जान लें कि इस BEO की जो खंड शिक्षा अधिकारी की वैकेंसी आई है उसके लिए ये नहीं है, क्योंकि जो बीटीसी होता है वो प्राथमिक के लिए होता है, अपर प्राथमिक के लिए नहीं होता। बेशक सहायक अध्यापक की अगर ग्रेड पे की बात करें, वेतन की बात करें, तो दोनों के वेतनमान लगभग सामान्य है, एक सा है, लेकिन फिर भी एक बड़ा सा अंतर देखने को मिलता है पद की गरिमा को लेकर, इसलिए वो अपर प्राइमरी के लिए है। यहाँ पे बीटीसी पूरी तरह से जान लीजिएगा एलिजिबल नहीं, मतलब यहाँ से एक बात स्पष्ट हो गया कि बीटीसी यहाँ पे किसी भी तरह से एलिजिबल नहीं है। तो ये बात आपको शायद समझ में आ गया होगा कि बीटीसी इस परीक्षा के लिए योग्य नहीं है। तो ये बात आपको हम स्पष्ट कर देना चाह रहे थे सबसे पहले ही। उसके बाद आगे देखते हैं, यहाँ पे देखा किसी भी मान्यता प्राप्त विश्वविद्यालय से बीएड की डिग्री उसके पास होनी चाहिए। अगर बीएड बीएड की डिग्री नहीं है तो सरकारी प्रशिक्षण या सरकारी बेसिक ट्रेनिंग कॉलेज द्वारा उसके पास एलटी की डिप्लोमा होनी चाहिए। अन्य किसी भी सुझाव के लिए आप कमेंट बॉक्स में कमेंट करके अपनी जानकारी दे सकते हैं और ले सकते हैं दोनों प्रकार की। तो यहाँ पे हमने ये देखा कि खासकर ये बीएड के लिए एलटी की डिप्लोमा के लिए ये विज्ञापन जारी किया गया है और शिक्षा शास्त्र के लिए भी प्रावधान किया गया है, जिन्होंने शिक्षा शास्त्र से किया है। आगे देखते हैं, ये तो हो गया योग्यता की बात। अब आते हैं उम्र सीमा की बात करते हैं, तो उम्र सीमा जो है वह इक्कीस वर्ष से चालीस वर्ष है। उसमें भी नियमानुसार छूट की व्यवस्था की गई है कि किस आधार पर उसमें छूट दी जाएगी, तो उसका भी प्रावधान यहाँ पे किया गया है। तो एक एक करके हम और आगे बढ़ते हैं और इनके बारे में जानने का प्रयास करते हैं। तो आगे आप क्या आता है, सबसे पहले पाठ्यक्रम। तो पाठ्यक्रम के पहले ये जानते हैं कि ये परीक्षा कैसे होगी, इसकी परीक्षा का स्तर क्या होगा, ये भी हमारे जानने योग्य है। इसकी परीक्षा का जो स्तर है वो कैसा होगा। तो परीक्षा का स्तर के बारे में यहाँ पे जानने योग्य है कि जो प्रारंभिक परीक्षा है तो ये पाठ्यक्रम के मुख्य परीक्षा की पाठ्यक्रम में नहीं पढ़ना है, हमें इस समय केवल केवल प्रारंभिक परीक्षा के पाठ्यक्रम के बारे में ही जानना है, इसलिए मुख्य परीक्षा का पढ़ना कोई औचित्य नहीं है। और साथ ही साथ इस वीडियो को आप शेयर करना ना भूलिएगा। और beo की जो नोट्स है, इसकी पीडीएफ फॉर्मेट में इसकी प्रैक्टिस सेट है, वो भी हमारे टेलीग्राम पे मिलेगी। मैं आपको उसके डिस्क्रिप्शन में लिंक उपलब्ध करा देता हूँ और मैं आपको बता भी देता हूँ कहाँ पे उपलब्ध होगा। तो यहाँ पे हमने ये देखा कि जो प्रारंभिक परीक्षा में लिखित परीक्षा होगी वस्तुनिष्ठ होगी, माने अर्थात वो एम सी क्यू होगी, माने मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन पे आधारित होगी, जिसमें कुल 120 प्रश्न पूछे जाएंगे। जो परीक्षा में प्रश्न पूछे जाएंगे उनकी संख्या 120 होगी, 120 प्रश्न पूछे जाएंगे। फिर आगे देखा हमने प्रारंभिक परीक्षा में वस्तुनिष्ठ प्रकार के जो प्रश्नों में निगेटिव मार्किंग की व्यवस्था की, माने वन बाई थर्ड, माने अगर आपने तीन प्रश्नों को गलत कर दिया तो आपके एक सही प्रश्न को भी उत्तर को गलत मान लिया जाएगा और उसमें नकारात्मक अंक का प्रावधान किया जाएगा। इस प्रकार यहाँ पे हमने देखा कि इस परीक्षा में नकारात्मक अंक का भी प्रावधान किया गया है। फिर आगे हम लोग जानते हैं, यहाँ पे देखा जो सामान्य अध्ययन होगा, एक ही पेपर यहाँ पे होना है, जिसमें प्रश्नों की संख्या 120 होगी, कुल 120 प्रश्न हमें पूछे जाएंगे और इनके अंकों की संख्या 300 होगी। समय होगा दो घंटे, माने 120 प्रश्न 300 अंकों का और दो घंटे के लिए ये पूछे जाएंगे। तो यहाँ से आपका कॉन्सेप्ट क्लियर हुआ होगा। यहाँ से अगर कोई समस्या हो तो आप बेशक हमसे पूछ सकते हैं। अब आते हैं पाठ्यक्रम की बात करते हैं, जिसके लिए ये वीडियो हमने बनाना प्रारंभ किया। जो सबसे बड़ा है कि इसकी syllabus क्या होगी, syllabus क्या होगा, ये हमारे लिए सबसे महत्वपूर्ण बिंदु है कि syllabus क्या होगा। आइए syllabus को लेके एक छोटी सी सरसरी निगाह डालते हुए इनके विषय में पढ़ते हैं। तो यहाँ पे पहला आपका syllabus में लिखा है सामान्य विज्ञान। क्या लिखा है? सामान्य विज्ञान, अर्थात जिसे हम जनरल साइंस कहते हैं। तो सामान्य विज्ञान की जब हम बात करते हैं तो एक बात यहाँ स्पष्ट हो जाती है कि सामान्य विज्ञान के प्रश्न में दैनिक अनुभव, प्रेक्षण से संबंधित विषयों सहित विज्ञान के सामान्य परिबोध एवं जानकारी पर आधारित होंगे, जिनकी किसी भी सुशिक्षित व्यक्ति से अपेक्षा की जा सकती है जिसने वैज्ञानिक विषयों का विशेष अध्ययन नहीं किया गया। मतलब ऐसा नहीं है कि इसे वैज्ञानिक विषयों का अध्ययन होना चाहिए, माने सामान्य विज्ञान होना चाहिए। यहाँ पे तीन प्रकार के विज्ञान होंगे, जिसमें आपका भौतिक विज्ञान, रसायन विज्ञान, जीव विज्ञान, साथ ही साथ अंतरिक्ष एवं प्रौद्योगिकी को भी इसके अंदर सम्मिलित किया गया, लेकिन आगे करंट अफेयर में भी उसको सम्मिलित किया जाएगा। अर्थात यहाँ पे हमने इन बातों को देख लिया। अब हम अगला टॉपिक आता है आपके लिए, जो अगला पॉइंट है वो भारत का इतिहास। ठीक, भारत के इतिहास के बारे में बात करें तो यहाँ पे दो तथ्य होंगे, एक भारत का इतिहास है, दूसरा है भारतीय राष्ट्रीय आंदोलन। इन दोनों को हम एक साथ भी पढ़ सकते हैं और अलग से भी पढ़ सकते हैं। अगर हम इन दोनों की बात करें तो यहाँ पे एक तत्व तो हमारे सामने आता है, इतिहास के अंतर्गत भारतीय इतिहास के सामाजिक, आर्थिक एवं राजनीतिक पक्षों के व्यापक जानकारी पर विशेष ध्यान देना होगा।
भारतीय राष्ट्रीय आंदोलन पर अभ्यर्थियों से स्वतंत्रता आंदोलन की प्रकृति, विशेषता, राष्ट्रवाद, स्वतंत्रता की प्राप्ति के बारे में सामान्य जानकारी ये आयोग अपेक्षा करता है कि आपको सामान्य इतिहास के बारे में जानकारी होगी। इसको भी तीन भाग में डिवाइड करेंगे। जैसे अगर देखेंगे तो सबसे पहले अगर होगा तो इसमें एशियन हिस्ट्री, फिर मेडुअल, फिर मॉडर्न, तीन प्रकार के इतिहास में इसे व्याख्या किया गया है और उसमें भी राष्ट्रीय आंदोलन को एक अलग विषय के क्षेत्र के रूप में हमें पढ़ना है। अगला टॉपिक हम देखते हैं तो यहाँ पे है भारतीय राजतंत्र अर्थव्यवस्था। तो भारतीय राजतंत्र अर्थव्यवस्था में अगर हम इस टॉपिक के बारे में बात करें तो जो भारतीय राजतंत्र अर्थव्यवस्था संस्कृति की बात करते हैं तो इसमें क्या है, इसमें भारतीय राजनीति, शासन संविधान, राजनीतिक व्यवस्था, पंचायती राज व्यवस्था, लोकनीति, आधिकारिक प्रकरण आदि पे सवाल पूछे जाते हैं। इसमें खासकर जो भारतीय राज्य व्यवस्था, अर्थव्यवस्था, संस्कृति के अंतर्गत देश के पंचायती राज, सामुदायिक विकास सहित राजनीतिक प्रणाली के ज्ञान तथा भारत की आर्थिक नीति के व्यापक लक्षणों एवं भारतीय संस्कृति की जानकारी पर प्रश्न पूछे जाएंगे। माने ये देखने में टॉपिक तो वास्तव में बहुत छोटा लग रहा है, लेकिन जैसे प्रश्न बनेंगे तो प्रश्न काफ़ी बड़े हो सकते हैं। इसमें एक टॉपिक दिया है आर्थिकी। तो आर्थिकी में देखा जाएगा, यहाँ पे दिखा है अर्थव्यवस्था। तो अगर अर्थव्यवस्था में या वाणिज्य एवं व्यापार नीचे भी टॉपिक देखेंगे तो भारतीय कृषि की बात करें, वाणिज्य की बात करें तो यहाँ पे भी एक तरह से आ जाता है अभ्यर्थियों की जानकारी का परीक्षण कि यहाँ पे उन्हें इस बात के लिए पता है कि नहीं जनसंख्या क्या है, पर्यावरण, नगरीकरण समस्याओं से संबंधित परिप्रेक्ष्य में जो प्रश्न होते हैं वो भी यहाँ से पूछे जा सकते हैं। फिर अगला है कि जनसंख्या, पारिस्थितिकी एवं नगरीकरण भारतीय परिप्रेक्ष्य, जैसा कि जस्ट मैंने बताया कि अभ्यर्थियों की जानकारी का परीक्षण जनसंख्या, पर्यावरण तथा नगरीकरण की समस्याओं तथा उनके संबंधों के परिप्रेक्ष्य में किया जाएगा। अगला जो आपके टॉपिक है वो है विश्व तथा भारत भूगोल और प्राकृतिक संसाधन। ये टॉपिक काफ़ी स्कोरिंग सब्जेक्ट होता है, खासकर अगर लोक सेवा आयोग द्वारा आयोजित की जाए कोई भर्ती परीक्षा तो वहाँ के लिए सबसे ज़्यादा महत्वपूर्ण हो जाता है। तो वहाँ पे हमें ये देखने को मिलता है, हमें ये ये ज्ञात तो होता है कि इसमें आपको बहुत ज़्यादा कुछ नहीं पढ़ना है। यहाँ पे भारत में विश्व के भौतिक, सामाजिक, आर्थिक भूगोल, विश्व भूगोल में केवल सामान्य जानकारी की परख होगी। भारत के भूगोल के अंतर्गत देश के भौतिक, सामाजिक एवं आर्थिक भूगोल से संबंधित प्रश्न पूछे जाएंगे। प्राकृतिक संसाधन को भी इसमें सम्मिलित किया गया है, जिसमें प्राकृतिक संसाधन के बारे में इसका अध्ययन किया जाएगा। अगला टॉपिक को पढ़ने से पहले हम आपको एक बात बताना चाहेंगे कि आप हमारे टेलीग्राम से जरूर जुड़िएगा। टेलीग्राम ऐप पे सर्च करिएगा दुर्गेश सर बिना space D D U R G E S H S I R, बिना स्पेस के दुर्गेश सर सर्च करेंगे तो आपको आएगा E-Learning With Durgesh। तो E-Learning With Durgesh को आप ज्वाइन कर लीजिएगा। हमारे फेसबुक पेज भी E-Learning With Durgesh है। उसके साथ साथ आप टेलीग्राम पे BEO सर्च करिएगा विथ दुर्गेश बिना स्पेस के, B E O, B E O search करेंगे बिना स्पेस के तो आप BEO विथ दुर्गेश, तो आपको अपने आप ई एक सामने खुलकर आएगा जिसका नाम होगा कि खंड शिक्षा अधिकारी, तो वहाँ पे आप उसे ज्वाइन कर सकते हैं। हमारे ऑनलाइन क्लास नोट्स भी उपलब्ध है, उसके लिए आप व्हाट्सएप कर सकते हैं 6306344367 पर आप हमें व्हाट्सएप करके जानकारी ले सकते हैं। यहाँ पे online class, notes, video lecture, practice set सभी चीज़ें आपको उपलब्ध होंगी। आगे देखते हैं हम लोग, तो अगला टॉपिक आपका जो है वो है एक तरह से अधुनातन राष्ट्रीय तथा अंतर्राष्ट्रीय महत्वपूर्ण घटनाक्रम। मतलब ये करंट अफेयर के लिए पूछना चाहता है। यहाँ पे राष्ट्रीय अंतर्राष्ट्रीय महत्व की समसामयिक की घटनाओं पर अभ्यर्थियों की जानकारी रखनी बहुत ही महत्वपूर्ण हो जाती है। यहाँ पे इसके लिए हम कुछ महत्वपूर्ण तथ्यों को बाद में लेकर आएंगे, जिसमें हम आपको डेट बता देंगे कि किस किस तिथि को आपकी जो क्लासेज हैं वो करंट अफेयर की किस किस समय चलेंगी, ताकि आपको उस समय पढ़ते समय किसी प्रकार की समस्याओं का सामना ना करना पड़े। तो आगे चल के देखते हैं। फिर आगे जैसे हमें देखेंगे तो आगे आपके हैं सामान्य बौद्धिक और तार्किक क्षमता। सामान्य बौद्धिक और तार्किक क्षमता की जब हम बात करते हैं, देखिए अगर ये प्री परीक्षा होती है तो वहाँ पे सी सेट में यूज होता है, लेकिन यहाँ पे सी सेट अलग से नहीं है, इसी के अंतर्गत रखा गया है। तो कहीं ना कहीं ये आपके लिए एक महत्वपूर्ण हो जाता है कि इसको किस तरह से तैयार किया जाए। तो यहाँ पे आपके सामान्य बुद्धि के प्रश्न पूछे जाएंगे, जैसे रीजनिंग के जो प्रश्न होंगे वो पूछे जाएंगे। रीजनिंग में भी कई टॉपिक हैं, उन टॉपिक को अलग-अलग हम लोग जब क्लास शुरू करेंगे तो वहाँ पे ये देख लेंगे कि इसमें भी किन-किन तथ्यों को पढ़ना है। और बहुत डीप में तो नहीं आएगा, लेकिन हाँ काम भर का आपके लिए आ जाएगा। फिर अगला था उत्तर प्रदेश। उत्तर प्रदेश स्पेशल में आपसे काफ़ी महत्वपूर्ण है। उत्तर प्रदेश की शिक्षा, संस्कृति, कृषि, उद्योग, व्यापार, रहन सहन और सामाजिक प्रथाओं के संबंध में विशेष जानकारी, क्योंकि इस बार उत्तर प्रदेश पीसीएस में उत्तर प्रदेश से प्रश्न नहीं पूछे गए थे, जिस पे अभ्यर्थियों ने आयोग के ऊपर कड़ी नाराजगी जताई थी। उस कड़ी नाराजगी के जताने का परिणाम ये निकला कि इस बार हो सकता है आयोग अगली परीक्षा, क्योंकि हमको भी पता है, आपको पता है, ये लोअर पीसीएस के पैटर्न पर कराएंगे। जब लोअर पीसीएस के पैटर्न पर परीक्षा होना संभव है तो कहीं ना कहीं आयोग जो है इसमें कड़ा रुख अपनाएगा और आयोग इस बार उत्तर प्रदेश स्पेशल से भी प्रश्नों के बाहर लगा सकता है, क्योंकि इसके भारत में निवास करने वाला कोई भी व्यक्ति उत्तर प्रदेश पीसीएस में आवेदन कर सकता है। इसलिए उत्तर प्रदेश स्पेशल इस बार पूछे जाने की संभावना थोड़ी सी ज़्यादा बढ़ जाती है। अगला के आपके सामने आता है प्रारंभिक गणित, जिसमें हाई स्कूल स्तर का होगा, जिसमें अंकगणित, बीजगणित, रेखागणित, इन तीनों को क्रमशः रूप से सम्मिलित किया गया है। अंकगणित में देखेंगे तो अंकगणित में प्राकृतिक पूर्णांक, परिमेय, अपरिमेय, वास्तविक संख्याएं, पूर्णांक संख्याओं के विभाजन, अविभाज्य पूर्णांक संख्याएं, पूर्णांक संख्याओं का लघुत्तम समापवर्तक, महत्तम समापवर्तक, उनसे संबंध, माने संख्या पद्धति के अंतर्गत आएगा। कुल इसमें आठ अध्याय है। दूसरा औसत है, अनुपात है, फिर प्रतिशत है, लाभ हानि है, ब्याज है जिसमें साधारण ब्याज और चक्रवृद्धि ब्याज है, काम तथा समय है, चाल समय दूरी है, इन तथ्यों को समावेशन किया गया है। साथ ही बीजगणित में है, दो टॉपिक में में इन्होंने संभाला है, बहुपद के गुणनखंड, बहुपदों का लघुत्तम समापवर्तक, महत्तम, उनके संबंध, शेषफल प्रमेय, सरल युग्मपद समीकरण, द्विघात समीकरण, समुच्चय सिद्धांत, समुच्चय उपसमुच्चय, उचित समुच्चय, रिक्त समुच्चय, समुच्चयों के बीच संक्रियाएँ, संघ, प्रतिच्छेद, अंतर, सममित अंतर, बेन आरेख, ये भी पूछे जाएँगे। अगर हम रेखा गणित की बात करें तो रेखा गणित में भी त्रिभुज, आयत, वर्ग, समलंब चतुर्भुज, वृत्त की संरचना, उनके गुण संबंधित प्रमेय, परिमाप, क्षेत्रफल, फिर थ्री आकृति में गोला, समकोणी वृत्ताकार बेलन, समकोणी वृत्ताकार शंकु, घन के आयतन, घनाभ, घनाभ के संपूर्ण पृष्ठ, उनका आयतन, इन सभी तथ्यों को पूछा जा सकता है आपके रेखा गणित के अंतर्गत। फिर एक टॉपिक बचता है जिसमें नहीं दिया है सांख्यिकी, क्योंकि उत्तर प्रदेश पीसीएस में सांख्यिकी का एक बड़ा बोलबाला रहता है। सांख्यिकी के आंकड़ों का संग्रह, आंकड़ों का वर्गीकरण, बारंबारता, बारंबारता बंटन, सारणी, संचयी बारंबारता, आंकड़ों का निरूपण, दंड चार्ट, पाई चार्ट, आयत चित्र, बारंबारता, बहुभुज, संचयी बारंबारता, वक्र, केंद्रीय प्रवृत्ति की मांग, समांतर माध्य, मध्यिका, बहुलक, ये भी आपके गणित के अंतर्गत ही आते हैं। लेकिन यूपी पीसीएस में अगर हम लोअर पीसीएस से अन्य पीसीएस की तुलना या पिछले प्रीवियस ईयर के पेपर को अगर हम देखते हैं तो हमें ये ज्ञात होता है कि BEO उतना आसान नहीं है जितना आसान हम लोग सोच कर बैठे हैं। बहुत सारे कोचिंग संस्थान इसकी क्लासेस भी शुरू कर दी हैं, लेकिन इस बात का भी आप विशेष ख्याल रखिएगा कि आप अपना दाखिला लेते समय ये बात की पूरी तरह से सुनिश्चित कर लीजिएगा या इस बात की पूरी तरह से पुष्टि कर लीजिएगा कि यह आपके लिए योग्य है या नहीं, क्योंकि इसमें तेरह लाख से ज़्यादा आवेदन होंगे और आपकी जो पद संख्या है वो केवल तीन सौ नौ है, तो आपका भविष्य दांव पे न लगने पाए, इसलिए इस बात का विशेष ख्याल आपको करना है। अगर आपको लगता है E-Learning With Durgesh इसका बेहतर प्लेटफॉर्म है कि हमारे यहाँ भी इसकी क्लासेस शुरू हो चुकी हैं और शाम को इसकी फ्री क्लासेस चलती हैं जो शाम के छः बजे से लेकर रात के बारह बजे के बीच में हम प्रैक्टिस कराते हैं, जिसमें हम समसामयिकी की सीरीज आपके लिए लेकर आएंगे, जहाँ से आपके लिए हर भर्ती परीक्षा में यहाँ से प्रश्न पूछे जाने की सबसे बड़ी संभावनाएं होंगी। तो हम उम्मीद करते हैं कि आप हमारे साथ जुड़े रहेंगे। अब आगे है मुख्य परीक्षा, तो देखिए टेलीग्राम पे दुर्गेश सर से जरूर जुड़िएगा, E-Learning With Durgesh से, और E-Learning With Durgesh हमारा फेसबुक पेज भी है। आगे हम देखते हैं यहाँ पे कुछ मुख्य परीक्षा की बात की तो अभी मुख्य परीक्षा पे कार्यक्रमों पे बात नहीं करते हैं क्योंकि वो हमारे लिए उतना महत्वपूर्ण नहीं है जितना हम आप भी सोच कर रखें। सबसे पहले हमारे लिए जो है वो इसकी अगर देखा जाए तो फर्स्ट पेपर अगर कहें हम इसको फर्स्ट पेपर कहा जाए, जो पीटी एग्जाम है, जो प्रारंभिक परीक्षा, वो हमारे लिए आपके लिए सबसे पहले सबसे ज़्यादा महत्वपूर्ण है। इसलिए सबसे पहले हम उन्हीं तथ्यों उन्हीं विषयों पे सबसे पहले अपना ध्यान केंद्रित करते हैं और उसकी तैयारी के लिए निरंतर रूप से अभी से हम लोग अध्ययन अध्यापन का दौर जारी करते हैं। और इसी के साथ प्रत्येक संडे को हम एक एस टी का आयोजन करेंगे जहां पे हम एक टेस्ट आप सभी को उपलब्ध कराएंगे जो पूरी तरह से प्रीवियस ईयर पेपर के आधार पर हम उसमें प्रश्नों को तथ्यों को संग्रह देंगे और उसका सोल्यूशन भी हम आपको उपलब्ध कराएंगे अपने यूट्यूब चैनल पर। तो बस आप लोग भी हमारे साथ रहिएगा, आप अपना बेहतर दीजिएगा, हम भी अपना बेहतर देंगे। सफलताएं कब तक आपसे दूर रहेंगी। इस वीडियो को शेयर करना ना भूलिएगा अपने सभी साथियों के साथ, जहां पे हमने संपूर्ण syllabus की आपके सामने व्याख्यात्मक हल करके संपूर्ण व्याख्या कर दी है, जो आपके लिए, आपके परिवार के लिए, आप अन्य आपके साथियों के लिए काफ़ी हितकर होगी। तो अन्य किसी भी जानकारी के लिए आप कमेंट कर दीजिएगा, या कोई भी चीज़ें मुझे बताते समय यदि छूट गई होंगी तो भी आप कमेंट करके आप हमें जवाब दीजिएगा। हमारे ऑनलाइन क्लासेस शुरू है, उसके लिए आप देख लीजिएगा, क्योंकि इसकी सबसे अहम पोजीशन जनरल स्टडी होती है। आप दाखिला लेने से पहले इस बात को जरूर समझ लीजिएगा कि जनरल स्टडी जहाँ बेहतर चल रहा वहाँ पर अपना दाखिला सुनिश्चित कराइएगा। इसी के साथ आप सभी साथियों को बहुत बहुत धन्यवाद। बेस्ट ऑफ लक। जय हिंद, जय भारत।